और भाई लोग क्या हाल है? ये video ना मेरे उन भाइयों के लिए है जो मुझे ये कहते हैं कि सर सब कुछ ट्राई करके देख लिया पर वेट गेन नहीं हो रहा। सबसे पहले मुझे ये समझ नहीं आता कि कैसे वेट गेन नहीं हो रहा, क्योंकि मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, अगर सबसे कम बजट में कुछ हो सकता है ना फिटनेस में, तो वो है वेट गेनिंग। बहुत सिंपल फंडा होता है, मेंटेनेंस कैलोरी आप कैलकुलेट करते हो, कैलोरी सरप्लस में जाते हो, 300 से 400 कैलोरीज सरप्लस करके आपको खाना है। क्या खाना है, कैसे खाना है, सब घर का खाना है, सारी चीज़ें बताऊंगा, video को एंड तक देखना। अब सबसे जो मेन बात है समझने की वो ये है कि हम क्यों नहीं अपने गोल को मीट कर पा रहे, क्यों नहीं वेट गेन कर पा रहे। बहुत सारे स्किनी लड़के मुझे डीएम करते हैं कि सर चार महीने हो गए, पाँच महीने हो गए, पाँच किलो भी वजन नहीं बढ़ा। भाई हंड्रेड परसेंट बढ़ सकता है। सबसे पहली गलती जो तुम कर रहे हो वो ये है, तुम्हें लग रहा है कि तुम ज़्यादा खा रहे हो, बट एक्चुअली में तुम उतना खा नहीं पा रहे, उतनी कैलोरीज इंटेक नहीं कर पा रहे जितना तुम्हें करना चाहिए। बहुत सिंपल फंडा है, पहले ही बता रखा है। गूगल पे जाओ, सर्च करो maintenance calorie calculator, details fill in करो, एक कैलोरिक नंबर आएगा, उसमें ऐड कर देना प्लस फोर हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, और जितनी कैलोरीज निकल के आती है उतना तुम्हें खाना है। अब मज़े की बात यह है कि अगर तुम वेट गेन करना चाहते हो तो भाई तुम्हारी जो डाइट है ना बहुत सस्ते में हो जाती है, क्योंकि हम फ्रूट्स जैसे कि केले, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट में जैसे कि हम दलिया, राइस, रोटी, घर की बनी हुई सब्जी, चने की सब्जी, कुछ भी खा सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि भाई अगर गंदी गेनिंग नहीं करना चाहते ना, बाद में परेशान नहीं होना चाहते, मैदा अवॉइड कर देना, मीठा अवॉइड कर देना, और उसके बाद कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट दबा के खाओ, सिंपल कार्बोहाइड्रेट दबा के खाओ, प्रोटीन इंटेक अच्छा रखो, सारी चीज़ें करो। एंड ट्रस्ट मी कि तुम देखोगे कि अगर तुम एक महीने भी फॉलो कर लेते हो, 400 कैलोरी सरप्लस में एक महीने रह के देख लेना, इजीली बता रहा हूं भाई चार से पांच किलो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, गारंटीड। अब बात करते हैं उन चैलेंजेस की जो आपको रोकता है वेट गेन करने से। सबसे पहला, या तो आपका जो एपेटाइट है वो अच्छा नहीं है। कहने का मतलब मेटाबॉलिज्म बहुत फास्ट है, आप कुछ भी खाते हो बॉडी में लगती नहीं चीज़ें, तो इसके पीछे ना मल्टीपल रीजंस हो सकता है और इसको फिक्स कैसे करना है वो भी बताऊंगा तुम्हें। सबसे पहले मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ, कई लोग ऐसा कहते हैं ना कि लाइक हम खा नहीं पा रहे, हम उतना कैलोरिक वैल्यू मीट नहीं कर पा रहे, फूड इंटेक नहीं कर पा रहे। वहां पे एक अच्छा वेट गेनर आपकी मदद कर सकता है। फिर से सुन लो, अच्छा वेट गेनर। मार्केट में बतेरे वेट गेनर है जिसमें कुछ पता ही नहीं होता वो क्या मिक्स कर रहे हैं, चीनी दबा के डाल देते हैं, इंस्टेंट तुम फुलर फील करते हो, बट हेल्थ के लिए सही नहीं है। तो मैं यहाँ पे एक वेट गेनर तुम्हें रिकमेंड कर सकता हूँ, ये एटॉम का वेट गेनर है। और सबसे मजे की बात क्या है, जो इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, ये भाई हैवी मेटल टेस्टेड है, डोप फ्री है, जीएमपी सर्टिफाइड है और डबल रिच चॉकलेट फ्लेवर में मिल जाता है तुम्हें। इसका बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, बजट फ्रेंडली है, कम कॉस्ट में तुम्हें मिल जाता है, ठीक है। अब देखो, इसको जब आप कंज्यूम करते हो ना तो मल्टीपल बेनिफिट्स है। एक, इसमें कार्ब्स और प्रोटीन का रेशियो बहुत अच्छा है। दूसरा, ये ग्लाइकोजन स्टोर्स है ना, मसल्स में जो ग्लाइकोजन स्टोर होता है उसको बूस्ट करता है।
तो बहुत बंदों के साथ जो चैलेंज होता है ना कि भाई हम खा नहीं पा रहे, कैलोरिक वैल्यू मीट नहीं कर पा रहे, तो वहां पे ये आपकी मदद कर सकता है। इसको आप अपने स्टैक में इंक्लूड कर सकते हो, बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। मल्टीपल बेनिफिट हैं इसके। तो ये तो हो गई बात कैलोरिक वैल्यू मीट करने की। अब दो इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको वेट गेन करने से रोक रहा है। पहला, बॉडी एब्जॉर्ब कितना कर रही है, जो आप कैलोरीज डाल रहे हो बॉडी में, बीट प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट फैट जो भी डाल रहे हो, वो एब्जॉर्ब कितना कर रही है बॉडी। कई लोगों की बॉडी में ना एब्जॉर्प्शन कम होता है, तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें बहुत हेल्प करेगी, एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। पहला है प्रीबायोटिक्स और दूसरा है प्रोबायोटिक्स। और इसके सोर्सेज भाई बहुत चीप आते हैं। जैसे मैंने बताया बनानाज वगैरह आप कंज्यूम करते हो ना, केले वगैरह लेते हो, प्रीबायोटिक्स मिल जाता है उसमें। और प्रोबायोटिक्स का जो मेरा बेस्ट और सबसे बढ़िया सोर्स है वो है दही। दोनों चीज़ें कम कॉस्ट में आ जाएगी, इसको आप ज़रूर इंक्लूड करो अपनी डाइट में। दही का जैसे मैं बताऊं, दो बॉइल्ड पोटैटो आपने लिया, उसमें दही डाल दिया, प्री workout मील में आप इसको यूज़ कर सकते हो, थोड़ा पिंक सॉल्ट डाल के। बनाना शेक पी सकते हो। दो फायदे होंगे, पहला एक आपको कैलोरी सरप्लस में रहने में ये मदद करेगा, दूसरा प्रीबायोटिक और प्रोबायोटिक होने की वजह से जो बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही न्यूट्रिएंट्स को वो करने लगेगी, और उसके बाद आप चेंजेस देख पाओगे कि भाई वेट गेन होना शुरू हो गया है। यही प्रोसेस होता है, बहुत सिंपल होता है ब्रो। घर का खाना खाना है तुम्हें, कैलोरी सरप्लस में रहना है, प्रीबायोटिक प्रोबायोटिक डालना है बॉडी में, और इस तरीके से कैलोरी सरप्लस में रहते हुए महीने भर में आप ड्रास्टिक चेंजेस देखोगे। एक सही प्रोसेस बता रहा हूं। अब एक और इशू जिसके बारे में लोग नहीं बात करते, जो आपके माइंड में शायद आता भी नहीं हो कि इस वजह से आपका वेट गेन नहीं हो रहा, वो है आपके लिवर का फंक्शन, कि लिवर की फंक्शनैलिटी कैसी चल रही है। एक मैं सजेशन दे देता हूं, ढाई सौ रुपये का टेस्ट होता है, L F T, liver function test. अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि तुम अपना कैलोरी गोल भी मीट कर रहे हो, तुम सब कुछ बॉडी में डाल रहे हो सही तरीके से, सब कुछ सही चल रहा है, बट फिर भी बॉडी ग्रो नहीं कर रही, वेट गेन नहीं हो रहा, that means liver की फंक्शनैलिटी में इशू है। नियर बाई अच्छे क्लिनिक में जाओ, एल एफ टी करवाओ, उसमें देखो कि तुम्हारा जो लिवर के एंजाइम्स है क्या वो सही है, S G O T, S G P T, A L T, इन सब का जब टेस्ट करके आप देखोगे बाई एनी चांस उसमें कुछ इशू है, मान लो आपका S G O T high है, S G P T high है, बहुत सिंपल फंडा करोगे वहां पे आप, आप क्या करोगे, आप एक लिवर सपोर्टिंग टैबलेट इंक्लूड कर लोगे, be it Liv fifty two D S या जो भी आपको अच्छा लगे, जो बजट में आए। और लिवर एक ऐसा ऑर्गन है बॉडी का जो खुद को रिपेयर कर लेता है। सिंपल सा फंडा होता है, जब मेरे साथ इशू हुआ था तो मुझे डॉक्टर ने ये बोला था कि आपको सिंपल कार्बोहाइड्रेट खाना है ज़्यादा, जैसे कि वाइट राइस और बॉइल्ड पोटैटो, ये सब आप खाते हो तो ये लिवर को सपोर्ट करता है, और ऑयली चीज़ों को अवॉइड करना है। तो भाई तीन ही फंडा होता है, कैलोरी सरप्लस में खाना है आपको, प्रोबायोटिक्स प्रीबायोटिक्स डाइट में इंक्लूड करना है, और तीसरा एक बार अपने लिवर की फंक्शनैलिटी को चेक कर लेना है कि क्या वो ढंग से काम कर रहा है, because liver बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है आपकी ओवरऑल बॉडी फंक्शनैलिटी के लिए। एक समझो ना कि जो आप खा रहे हो उसको पूरा रेगुलेट करने का काम लिवर का ही है, तो उसको नज़रअंदाज मत करो, ठीक है। तो ये इन चीज़ों को आप अगर इंप्लीमेंट करते हो मेरे भाई, मैं बता रहा हूँ आपको महीने भर में आप आराम से अच्छा खासा वेट गेन कर पाओगे। और सबसे, मैं फिर से बोल रहा हूँ, सबसे कम बजट में होने वाला कुछ काम है ना तो वो है वेट गेन।
सो आई होप आपको आज का कंटेंट पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते बहुत जल्द नई video के साथ। Till then stay safe, take care, bye bye.